Hi guys, welcome back to TriDev Investment Lab. तो गाइस आज मैं आपके लिए बेस्ट पेनी स्टॉक लेकर आया हूं कि अगर आप बाइंग करते हैं तो काफ़ी अच्छी चांसेस नज़र आ रही है। और मैं आपको सेंटीमेंट्स की क्लियर करूं तो गाइस इसमें सेंटीमेंट्स भी काफ़ी अच्छी बनती नज़र आ रही है। इसमें सेंटीमेंट्स की बात करें तो मैं आपको चार्ट पे क्लियर कराने वाला हूं कि क्या सेंटीमेंट्स बन रहे हैं और इसका टारगेट्स क्या हो सकता है, क्या हाई प्राइस तक गया है। मैं आपको इसमें यह भी कंफर्म कराने वाला हूँ कि इसमें कितने परसेंट तक के चांसेस मिल सकते हैं। तो गाइस आप वीडियो में एंड तक बने रहें, सारे फंडामेंटल के साथ सारे सेंटीमेंट्स और आपको बाइंग प्राइस भी लगभग क्लियर करा देने वाला हूँ। तो गाइस आप ही वीडियो को एंड तक जरूर देखें। तो गाइस चलिए बिना देर के हुए स्टार्ट करते हैं। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि इस तरह के वीडियोस मैं आपके जो रेगुलर लेकर आते रहता हूँ वो सबसे पहले आपको मिलते रहेंगे। तो चलिए बिना देर के हुए स्टार्ट करते हैं। तो भाई जिस स्टॉक के बारे में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं उस स्टॉक का नाम है अलंकित लिमिटेड। गाइस आप समझ सकते हैं उस स्टॉक का नाम है अलंकित लिमिटेड। अगर बात करें इसकी ट्रेड की तो लास्ट ट्रेडिंग सेशन में इसने 14.3 रुपीज़ पे ट्रेड करता हुआ स्टॉक देखने को मिला और लास्ट ट्रेडिंग सेशन में जो है 3.70 रुपीज़ से, सॉरी 3.70% से ये जो है पॉजिटिव रहा है। तो गाइस अगर देखें तो इस स्टॉक जो है ये B S E N S E दोनों में ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। और अगर इस स्टॉक की मार्केट कैप की बात करें तो गाइस इस स्टॉक का मार्केट कैप तो गाइस इस स्टॉक का मार्केट कैप जो है वो 323 करोड़ का देखने को मिल रहा है। करंट प्राइस जैसा कि मैंने आपको बताया 14.3 का। और इसकी अगर 52 वीक अंडर हाई की बात करें तो आप देखते हैं 14.44 का देखने को मिल रहा है। और अगर 52 वीक लो की बात करें तो 7 रुपीज़ की देखने को मिल रही है। यानी गाइस देखें तो एक रेसिस्टेंस यहाँ पे भी क्रिएट होता नजर आ रहा है, यानी कि जो लास्ट ट्रेडिंग सेशन में लगभग काफ़ी अच्छी प्राइस पर ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। आगे बढ़ते हुए गाइस मैं आपको क्लियर करूँगा, चार्ट पे क्लियर सिनेरियो भी बताऊंगा। फिलहाल आगे बढ़ते हुए देखते हैं इसकी स्टॉक पी। तो गाइस आप देख सकते हैं 21.6 का स्टॉक पी। और अगर कंपेयर करें इंडस्ट्री पी से तो गाइस आप देख सकते हैं थर्टी का एट का जो है इंडस्ट्री पी देखने को मिल रहा है। तो गाइस काफ़ी अच्छी आपको प्राइस पे स्टॉक देखने को मिल रहा है, जो कि इंडस्ट्री पी से स्टॉक पी सी पी जो है काफ़ी कम देखने को मिल रहा है, यानी कि अंडर वैल्यूड स्टॉक नजर आ रहा है। बुक वैल्यू की बात करें गाइस तो आप देखते हैं सेवन पॉइंट फाइव टू का है लगभग। अगर देखें तो गाइस बुक वैल्यू से थोड़ा ऊपर, यानी कि लगभग दुगने प्राइस पे आसपास जो है प्राइस इसका अभी देखने को मिल रहा है। तो चलिए आगे बढ़ते हुए इसका देख लेते हैं कि आर ओ सी और आर ओ ई क्या रहा है। तो गाइज आप देख सकते हैं इसका आर ओ सी की बात करें तो 7.80% की और आर ओ ई देखें तो गाइज यहाँ पे 13.8% की नजर आ रही है, जो कि गाइज मिनिमम 15% का होना चाहिए, जो कि इससे आपको थोड़ा सा अंदर में नजर आ रहा है। तो गाइज यहाँ पे आपको थोड़ा रिस्की ये स्टॉक हो सकता है। तो गाइज अगर आप रिस्क लेते हैं तो एक बड़ी प्रॉफिट भी आप आपके हाथ लग सकती है, जो कि मैं आपको क्लियर कराऊंगा क्या सिनेरियो बन रहे हैं वो भी मैं आपको कंफर्म कराने वाला हूं। तो फंडामेंटल देखते हैं गाइस, तो अगर डिविडेंड की बात करें तो ये जो स्टॉक जो है आपको फिलहाल कोई भी डिविडेंड प्रोवाइड नहीं करा रहा। फेस वैल्यू भी आप देख सकते हैं वन रुपीज़ की नजर आ रही है। इस स्टॉक की अगर डेट की बात करें तो गाइस आप देख सकते हैं इस स्टॉक का डेट जो है 12.9 करोड़ का डेट नजर आ रहा है। कैश भी देख सकते हैं इस कंपनी के पास जो है 21.2 करोड़ की कैश अवेलेबल है और फिलहाल लास्ट ईयर में इसने कोई डिविडेंड प्रोवाइड नहीं की थी। सॉरी गाइस, आगे बढ़ते हुए अगर देखें इसकी प्रॉफिट होल्डिंग की तो गाइस आप देख सकते हैं इसका प्रमोटर्स होल्डिंग जो कि 52.0 यानी कि 52% की जो है इसकी प्रमोटर्स होल्डिंग में नजर आ रही है। एफ आई होल्डिंग देखें तो गाइस 0.07% की, डी आई होल्डिंग देखें तो 0.01% की नजर आ रही है, यानी कि इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर इसमें इन्वेस्ट करते नजर आ रहे हैं। और पब्लिक होल्डिंग भी आप देख सकते हैं 47.9% की पब्लिक होल्डिंग भी नजर आ रही है।
तो गाइज यहाँ पे समझने वाली बात यह है कि प्रमोटर्स होल्डिंग जो है कम से कम गाइज मिनिमम penny stock में 50% का होना चाहिए, जो कि आप देखें तो गाइज यहाँ पे 52% का जो है प्रमोटर्स होल्डिंग नजर आ रही है और काफ़ी अच्छी जो है तरह जो है इसमें एफ आई और डी आई भी इन्वेस्ट करते नजर आ रहे हैं। तो गाइज कहीं ना कहीं इसमें बेटर चांसेस मिल सकती है, आपको फोकस बना कर रखना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हुए गाइज अगर बात करें तो गाइज देख सकते हैं कि कंपनी प्रॉफिटेबल भी नजर आ रही है और प्रॉफिट ग्रोथ भी देखें तो one thousand five hundred ninety one percent की जो है प्रॉफिट ग्रोथ भी इस स्टॉक में नजर आ रही है। तो कहीं ना कहीं गाइज स्टॉक जो है बेटर निकल कर आ रही है। तो चलिए अब बिना देर के मैं आपको चार्ट पर लेकर चलता हूं और आपको सिनेरियो कंफर्म कराता हूं। तो गाइज आप देख सकते हैं मैंने अलंकित लिमिटेड का जो है आपके सामने जो है इसका वन वीक का चार्ट लगा रखा है। अगर बात करें इसकी थोड़ी और अगर देखें तो आप देख सकते हैं थोड़ा अगर इसको जूम करते हैं गाइज तो आप देख सकते हैं, इसको जूम इन करते हैं तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक रेसिस्टेंस के जो है ट्रेंड लाइन के अनुसार क्रिएट होता नजर आ रहा है। आप देख सकते हैं कि एक जो है ये फोर्टी रुपीज़ के आसपास यहाँ से बना था और एक जो है एक रेसिस्टेंस जो है ट्वेंटी फाइव के आसपास बना और उसी को जो है दोबारा से टच करने की कोशिश यहाँ पे किया था, लेकिन वो वहाँ से थोड़ा डाउन आया और फिर से यहाँ पे टच किया। आप देख सकते हैं फोर्टीन रुपीज़ के आसपास और उसको ब्रेक करके जो है इसके नीचे ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। आप यहाँ पे फोकस करें, मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। गाइस आप यहाँ पे देख सकते हैं इसको ब्रेक करके नीचे गया और यहाँ से जो है इसने मूवमेंट शुरू की और इसको जो ट्रेंड लाइन आपको सामने जो नजर आ रहा है इसको ब्रेक किया। उसके बाद आप देखते हैं आपको वन वीक का एक ही कैंडल जो है ये वापस से अपने रेसिस्टेंस के पास पहुंच गया और सेकंड कैंडल जो इसने दिए वन वीक वाला उसमें आप देख सकते हैं कि ये जो है ब्रेक करके ये जो रेसिस्टेंस प्राइस जो यहाँ पे बन रहा है, क्रिएट हो रहा है फोर्टीन रुपीज़ पे, इसको ब्रेक करके इसके ऊपर लगभग ट्रेड करता हुआ देखने को मिल रहा है। और बात करेंगे इसकी चांसेस तो गाइस आप देख सकते हैं जो कि ट्रेंड लाइन के अनुसार जो बनता नजर आ रहा है, एक रेसिस्टेंस मैं आपको कंफर्म कराऊं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं लगभग ट्वेंटी फाइव रुपीज़ के आसपास क्रिएट हो रहा है। अगर इधर से निकलता है तो एक अच्छी बाइंग यहाँ से करने के बाद आप इस स्मॉल क्वांटिटी स्टार्टिंग में इंटर करें और लगभग ट्वेंटी फाइव तक का आप वेट करें। अगर इधर से फिर से क्रॉस करके निकलता है तो आप फोर्टी रुपीज़ के टारगेट तक का लेकर के एक और क्वान्टिटी आप इसमें ऐड कर सकते हैं, यानी कि आप चाहें तो एक और मोटा क्वांटिटी आप इसमें ऐड कर सकते हैं और एक फोर्टी रुपीज़ के जो रेसिस्टेंस नज़र आ रही है वहाँ तक का भी एक वेट कर सकते हैं, तो वहाँ तक भी, भी काफ़ी अच्छी आप प्रॉफिट बना सकते हैं। अगर बात करें लंबे समय के लिए तो गाइज आप लंबे समय के लिए आप देख सकते हैं एक रेसिस्टेंस प्राइस यहाँ नजर नजर आ रही है, लगभग नाइन्टी रुपीज़ के आसपास जो है एक रेसिस्टेंस क्रिएट होती नज़र आ रही है। तो गाइज यहाँ तक भी जाने की उम्मीद यहाँ पे की जा सकती है, क्योंकि अगर ये थर्टी रुपीज़ जो ट्वेंटी फाइव के आसपास नजर आ रहा है, एक और ब्रेक करता है इसको तो ये फोर्टी रुपीज़ जा सकता है और इसको ब्रेक करता है तो चांसेस यहाँ से, क्योंकि गाइज अगर बात करें तो काफ़ी बड़ी इसमें गिरावट दिखी और रिकवरी के चांसेस काफ़ी हद तक कई कई बार देखने को मिले हैं, लेकिन ये जो है अपने प्राइस के आसपास काफ़ी जो लो प्राइस इसका रहा है उसके आसपास ट्रेड करता हुआ देखने को मिला। और उसके बाद अभी जो है वीकली से देखें तो काफ़ी लगातार इसमें काफ़ी बड़े कैंडल के साथ मूवमेंट काफ़ी अच्छी नजर आ रही है, तो चांसेस काफ़ी बड़े बनते नजर आ रहे हैं। मैं आपको यहाँ पे इसका जो है ये भी कंफर्म कराने वाला हूँ।
कि क्या सिनेरियो बनता है। तो गाइस अगर जैसा कि मैंने आपको बताया, अगर आप इसे बाई करते हैं इधर जो अभी प्राइस चल रही है, तो अगर इधर से थोड़ा निकलता है और लगभग आप लेकर चलें तो ट्वेंटी रुपीज़ के आसपास अगर आप बाई करते हैं, अगर थोड़ी कन्फर्मेशन होने के बाद, तो क्या सिनेरियो बन सकता है। तो गाइस इधर अगर आप बाई करते हैं और रखते हैं टारगेट नाइन्टी रुपीज़ के आसपास, तो गाइस क्या हो सकता है। तो आप देखिए नाइन्टी रुपीज़ के आसपास अगर टारगेट रखते हैं तो आप यहाँ पे फोकस करें, three hundred forty three percent का रिटर्न से यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा। तो गाइस इतनी बड़ी एक प्रॉफिट आपके हाथ लग सकती है। अगर आप थोड़ा वेट करते हैं तो एक बड़ी प्रॉफिट, जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया, बड़ी प्रॉफिट आपके हाथ लग सकती है, बड़ी प्रॉफिट आप बना सकते हैं। तो गाइस सिनेरियो काफ़ी अच्छी नजर आ रही है। मैं आपको थोड़े समय के लिए इसका मंथली चार्ट भी क्लियर कर देता हूँ। वेट अ मिनट। हाँ तो गाइज आप देख सकते हैं मैंने आपके सामने जो इसका मंथली चार्ट भी लगाया है। और आप देखें तो वन मंथ के कैंडल की अगर बात करें अभी, तो गाइज आपको क्लियरली जो है बुलिश कैंडल और ट्रेंड लाइन को यहाँ पे जो है ब्रेक करता देखने को मिल रहा है। तो गाइज यहाँ पे काफ़ी अच्छी सिनेरियो बनती नजर आ रही है। आपको यहाँ पे बेझिझक यहाँ पे मैं कहूँ तो आपको इन्वेस्ट करना चाहिए, लेकिन गाइज आप अपनी एनालिसिस के साथ ही स्टॉक को बाई करें तो ज़्यादा बेटर हो सकता है। मैं आपको बस एक जो है नॉलेज पर्पज़ के लिए वीडियो लेकर आ रहा हूँ जो कि आपको हेल्प करेगी। तो गाइज अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और नए वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए जो मैं आपको रेगुलरली लेकर आता रहता हूँ वो आपको सबसे मिलते रहेंगे। तो गाइज बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। So thank you so much guys, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.